नमस्कार दोस्तों भक्तिनगरी यूट्यूब चनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम बात करेंगे सपने में खीर देखने का क्या मतलब होता है इसके साथ ही यदि आप सपने में खीर खाते हुए देखते हैं तो इन सपनों का क्या मीनिंग होता है ये सारी जानकारी आ आपकी कोई मनोवांचित इच्छा पूरी हो सकती है, आपको अपने काम में सफलता प्राप्थ होगी और आने वाले समय में कोई good news मिल सकता है अगर आपने सपने में खुद को खीर खाते हुए देखा है या किसी और को भी खीर खाते हुए देखा है तो इस सपने के अनुसार आपको आने वाले समय में अत्यधीक धनलाब मिल सकता है आपको आपके नौकडी और व्यापार में धनलाब प्राप्थ होंगे इस तरह सपने में खीर खाते देखने का मतलब धनलाब, स्वास्तलाब, घर में सुकसम्रिती और आर्थिक उन्नती का संकेत होता है अगर आपको सपने में प्रसाद के रूप में मंदिर से या कहीं से भी खीर मिलता है तो यह भी सुपस्वप्न माना जाता है इस सपने के अनुसार आपके जीवन के सभी कश्ट समाप्त हो जाएंगे और आपको जीवन में खुश्यों की प्राप्ती होगी आने वाले समय में आपके मान सम्मान में व्रिधी होगा और आपको कहीं से धन का लाप हो सकता है सपने में खीर का प्रसाद के रूप में मिलना बहुत ही सुप माना जाता है वहीं अगर आप सपने में ऐसा देखते हैं कि आपके हाथ से खीर गिर जाता है तो यह सपना अच्छा नहीं माना जाता है इस सपने के अनुसार आने वाले समय में आपको धन का नुकसान हो सकता है यानि आर्थी खानी का सामना करना पड़ सकता है तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दे कमेंट करे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जैमाता दी